तो अभी निकल रहा है यहाँ पास्ट मीं लोकेशन है वह बहुत अच्छा लोकेशन है राइड का यह को साड़ मार्केड का किल था मॉ dar कि दोजर बाइस तर लेहरे जैसे समुंदर में वाती है वैसे इस डैम में भी लेहरे आ रहे हुआ बहुत आउसम हुआ तो गाइस एक न्यूडे की सुरुवात हो गी है फिलाल अभी टाइम हो रहा है देख सकते हैं 12 तो अभी निकल रहे हैं यहां पर पास में लोकेशन है बहने सजेस्ट किया है बहुत अच्छा लोकेशन है डैम है फुटूरिया डैम उसका नाम है तो अभी यहां से निकल रहे देखते हैं कैसा है और फर्स्ट टाइम जा रहा हो तो हो सकता मुझे लगे आप लोगों को भी लगेगा यहां से निकलते हैं तो देखते हैं रास्ते में आप लोगों से मिलते रहेंगे बात भी करते रहेंगे वीडियो बने रहेंगा और यह पीछी जितने में देख रहा तो यहां से निकलते हैं मिलते हैं कि हम लोग कसीपूर जिखे पहुँच चुके हैं और यह जो फुटूरी डैम जो है जो लोग बैदने को प्रेले को उसी के पीछ में पढ़ता है और यह कासी पूर पर ज्यार हम लोग एंटर कर रहे हैं और अज यह बहुत ही बड़ा वदर और बारिश का मौसम जी से लग रहा है लेकिन देखते हैं बारिश होती है तो अब चाता आता लाए है पैक में कहीं खड़े हो जाएंगे लेकिन है ऐसे वेदर में घूमने का मज़ा अलग है सची आज दुपार पर गूप निकली हुई थी तो फोत रहते पता नहीं कैसा जा सब्सक्राइब लेप्ट साइड में मारकेट है जा चारो तरह अधरा से इधर बहुत लोग आते हैं मार्केट जो है यह उफें अपके उपाने हैं बड़ी बड़ी दुखाने तो इधर पड़ता है कास्तिपुर में राजबाडी बोलते हैं एक मंदिर जो है झाला जो किला एक तो बुलता है दुर्गा पुजा कि दिन यह ओपन होता है तो देखते हैं अब दो पन नहीं होगा वियन आपको बार से दिखा किलो कि दर एक वह आस्तिक आया था तब वह इस किले के अंदर गया था ठीक आगे मिलते हैं अपसे यह है काशिपूर का किला राजा का घर बढ़ अभी बंध है यह दुर्गा पुझा कि दिन यह उपन होता है तो जब आई लोग यहां पते तब मौसीलों के साथ में गया था मुझे भी मौका मिलेगा तो मैं आपको अंदर सी दिखाऊंगा यह बार का गेट है अंदर है महल अगर उस साइड से अगर रास्ता से आपको दिख जाते तो इंट्री मिल गया अंदर से अभी हम लोग जा रहते तो आंटी लोग खड़ी थी उन्होंने का कि अंदर जाना घूमना हैं तो हमें कहा आये हैं तो घूम लेंगें तो फिलाल ईंट्री ले लिया निए 50 रूपिस लिया है मेरा अंदर कैसा महल बना हुआ है अभा सब आयोग आज ऑज़सम ही घिक अधर मिलते हैं तो गाइस देख सकते हैं यह है बहुत बहुत सालों पहले का यह बना गौर पॉन्चोकोड पैलेफ अंदर एंट्री करता है फिलाल अंदर कारवार भी खड़ी हुगी है हंस है यह राज हंस इदर बोलता है इदर कॉलेज मुला पहले होस्टल वगए रहा था इस साइड में एक मंदिर भी है ओया है तो गाईस यह देख सकते हैं बहुत ही जद और सब्सक्राइब doghandira के कितना पुरान अपर इस बोर्ड पर लिखाऊगा भंगाली मा इन कुधस कि ढढक है तो कर दो है बहुत से बहुत हैं और पीछे देख सकते इसमें क्लाउड बिल्कुल भी लोग भी नहीं है, मैं ब्लॉग करने अकेले, यहां पर कर पा रहा हूँ लेकिन दुर्गा पुजा के दिन इदर भीड होती ना पै रखने की जगे नहीं होती इतनी भीड होती है मेरे भाई लोग आये अगर फोटो होगा मेंशन कर दूंग आपको देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं मलब राजा लोगा हो सकता हो बिल्कुल साफ क्लियर फेस बना हुआ है अश्टेक्चर भी बहुत ज्यादा उसम है काफी पुराना तो गाइस आभी जो बोर्ड है उस पर पड़ा बंगाली में लिका था सिश्टर से पूचा तो यह लगबक 1323 में बना हुआ है महल और अभी तक की 2022 तक क्या आप काउंट कर लेजेगा तो फिलाल काफी बढ़िया लोकेशन लगा बट वेट है कि अगर हमको कभी मिलता है दूरका पुझा के दिन इधर आने के लिए तो जरूर आपको अंदर से भी दिखाएंगे अंदर का भी स्ट् लिंग का रही है तो प्लीज इंस्टाग्रम फॉलो कर लिजे तो फिर मिलते हैं यहां से देखते हैं अभी मौसम तो थोड़ा से बिगट रहा है कोशिश करेंगे अगर उदर पहुंचते तो ठीक नहीं तो वापस जाना पड़ेगा तो गाइस अभी एक और फैक्ट पता चला है इस महल के बारे में अभी बहार निकल रहते एक आंटी मिली उन्हेंने बताया कि इस राजा का जो सुसुराल है वो लखनौ है हम बहुत प्राउड कर रहा है कि इस महल में आए और पता चल रहा है कि इस राजा के सुसुराल जो है वो लखनौ है तो राजा के नाम जनो ओ ठीक है राजा का नाम अभी पता नहीं गूगल पर मुझे देखना पड़ेगा तो बता देंगा तो गाइज अभी पांच चुके फुटोरिया डैम और बहुती बहुती ऑसम प्लेस है अलब आज इसा फील हुआ ना जैसे अभी पांच घाड पता नहीं क्या नाम था तो बैसे ही मुझे लगा कि लोकेशन ऐसा ही है बहुत ही बढ़िया आप लोग को दिखा देता हूं यह देख सेगे क्या प्लेस है इदर शाम के बाग बैटने में अलगी मज़ा अलगी लेवल का मज़ा है देख सकते पीछे हलक पहाड़ भी है थोड़ा सा पहाड़ है और इस साइड में है रेस्टोरेंट पार्क बगेरा जोगी अभी क्लोज है क्योंकि बारिश है बारिश का मौस है मैं इसलिए क्लोज है काफी बढ़िया प्लेस है अभी अभी है कि अजय कुछ कुछ भी थान की पानी की घरम की पानी की घरम किलाल इस पक्षुरों के चलने का टाक्स बहुत मुदब हार्डवर्थ है अराम से आना अस इस बहन नहीं तो जीरोगी मुदब ब्लॉगिंग के लिए अपनी बहन को भी मुदब तकलीफ में डाब दिया है अपनूच गया हम लोग किनारे के दम पानी गया साथ तो गरम है पानी गरम है कि यह बारीष ही नहें इस बज़े से पानी गराम है राह नहीं है तो गाईस नहाल है मान चलंग को प्रेंड नहीं आता है निये तो नहाल रहे है लेकिन है गहर आएं पुरा पथर आ गर्राच कर देखा दिखा हूं पूरा पत्थर है चारओ पथरी रठी जते हैं अगी एक वो डेम का प्त्थर से बहुत ही अलग है वो डेम इस बाद जानी पाए कोशिश करेंगे उस डेम जायेंगे माइफन डेम कोशिश बहुत किये थे पता नहीं क्यों नहीं जा पाए इदर का पत्त देग लीजे कैसा है ऐसे नुकीले प्त्थर से भी हमको ऊपा जाना तो थोड़ा इकस्पिरेंस है ऐसे तो पर चलने के लिह थोड़ा बहुत एकस्पिरेंस होना भी चछिए कहीं भी जाकर के सुटेवल होग यह बड़िया है चह Kayla यह जाकर जाए भारिशप चाहे धूब और चाहे हो बसात अभी ऐसा मौसाम था ना मनलब आप्टोनून में ऐसा लग नहीं रहा था कि बारिश होगी लेकिन यहां पर पहुंच के बारिश और ऐसे व्यू को आनन मनलब बहुत ही वेस्टमेंगोल का ट्रीप जो है जब भी आता हूं अच्छा ही होता है दिन मौलत कैसे भी कड़के सोचना लगता हूं कि यार इस बार पहुंच रहे हैं हो नहीं पाएगा लेकिन बढ़ अच्छा ही हुआ तो एक बार इस में जेरे को उज्वाए उसके बाद यहां से निकलेंगे क्योंकि हो रही है बारिश और यहां से लगबग आधरा 30 किलिम सफर का भी आनंद अच्छे से इंज्वाई किया और मंजिल का भी इंज्वाइमेंट बहुत बढ़िया तो यहां से निकलते हैं अब रास्ते में एक दो शौड लेंगे फिर मिलेंगे आप लोग को सीदे घर पे अधरा में तो गाइस फिलाल यहां से निकल रहते हैं तो ल अब आप लिए निकले तो यहां के लिए तो फोलो कर लीजिए और देख सकते लोकेशन कितना आसा यह ना देख लीजा है अलव सब यह चीजे तो देखनें का मलता है बड़ा सकून सा मिलता है पता ने क्यों अब लहरे जैसे समूंदर में आती है वैसे यह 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 बड़ आसम हाँ है O God, Jesus अभी मुर्जा गया खिला नहीं है विव एक नमबर है इधर बारिश में आ रहे तो इधर सोचा था कि इधर आके पता नहीं क्या से विव होगा लेकिन इधर आके जो विव मिला ना दिल खुश हो गया मैं ऐसे जगह पे सच में मलब सकून मिल जाता है आप लोग को साइट से मिलता होगा तो जरूर ऐसे जगह पर विजिट कीजेगा क्योंकि मैं ऐसे जगह पर जाता हूं थोड़ा सांत वाता वरण होता है अगदम फ्रेश माइंड हो जाता है थाले टैंचेन जितने भी थाट्स घर के सब भूल जाते हैं और यह देख सेगे कि सब पानी के लहरे लग पानी की आवाज भी आप लोग को सुनाई दे रही होगी चिडिये की आवाज लग सच मैं दिल खुश हो गया आज जगह पर जाता हो जाता हूं सा मिलता है तो फिलाल कुस समय यहां पर थोड़े देर बैठेंगे कोई ब्लॉग नहीं कोई रील्स मि अब ही हो गया है ठाई बजगया है और अभी तक कुछ खाए भी नहीं है तो यहां पर देख लेंगे अगर बहार मिलता है खाने को तो खाएंगे तो मिलेंगे अगर आप अगर आप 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 अगर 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 आप अगर एक ज़ा हो रही है बहुत केज़ बारिश अगर बहुत कुछ पाने के लिए उस्ते बारिश बारिश हो रही है अप देख दर पहार लोग यह ही पर फोड़ा विजिट कर रहे है तो हेगा यह सब घर आ चुके हैं बारिश बहुत जादा हो रही है भीग भीग घर आ है भागी चिला रहा है पीछे और यह आगया खाना यहां दाल चावल दर है चिकन विकन दीदी लोग ने बना कर रखा था फिलाल अभी टाइम हो रहा है चार चार बाज गिया क्या हुआ वीडियो बहुत अच्छे से सूट किया रीव बगारा बनाया और रास्ता भी थोड़ा से दूर था बारिश की वज़े से रुप रुप क्या है इसलिए वज़े से थोड़ा से लिट हो गए ठीक है वीडियो को यही पैरन करते हैं आई होप यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर देजाएं मिलते हैं किसी नए वीडियो के सब तक तब तक कीप लगें की सब्सक्राइब बाइए